हाय माय डियर स्टूडेंट, आज हम Class 10th Mathematics का एक क्वेश्चन देख रहे हैं, जो कि क्वेश्चन में कह रहा है सिद्ध करो कि रूट थ्री प्लस रूट फोर एक अपरिमेय संख्या है। इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जिसमें कि कह रहा हो कि सिद्ध करो कि दिया गया संख्या अपरिमेय संख्या है, हम हल में इसका उल्टा मानते हैं। देखो यहाँ पे लिखेंगे हल माना root three plus root four एक परिमेय संख्या है। अब जब यहाँ पे root three plus root four एक परिमेय संख्या है तो इसको हम पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ पे क्यू क्या होगा, जीरो के बराबर नहीं होगा। और साथ में हम यह मान लेते हैं कि पी और क्यू सह अभाज्य हैं, अर्थात इनका एच जो होगा एक होगा। अब यहाँ से हम इसको लिख सकते हैं रूट थ्री प्लस दो बराबर पी बाई क्यू। यहाँ पे दो आ गया, चूँकि रूट फोर की जो वैल्यू होती है वो दो होती है, अंडर रूट चार की जो वर्गमूल होगी वो दो होगी। ठीक, अब यहाँ से हम दो को इस तरफ भेज देंगे, रूट थ्री बराबर हो जाएगा पी बटे क्यू माइनस दो। ठीक, जब इधर भेज देंगे तो ये हो जाएगा माइनस में पक्षांतर करने पे। अब यहाँ से देखो इसका हम हर बराबर कर रहे हैं तो रूट थ्री बराबर हो जाएगा पी माइनस टू क्यू बटे क्यू। अब देख रहे हैं हम अपने दाहिने पक्ष से, चूँकि पी क्यू और दो तीनों संख्याएँ पूर्णांक हैं, इसलिए पी माइनस टू क्यू बटे क्यू एक परिमेय संख्या है। इस स्थिति में रूट तीन को भी एक परिमेय संख्या होनी चाहिए। ठीक, अब जब रूट थ्री बराबर है पी माइनस टू क्यू बटे क्यू के, ठीक, और पी माइनस टू क्यू बटे क्यू एक परिमेय संख्या आ गई, तो इस स्थिति में क्या होना चाहिए, रूट तीन को भी एक परिमेय संख्या होनी चाहिए। लेकिन हम पहले से सिद्ध कर चुके हैं, लेकिन हम जानते हैं कि रूट थ्री क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, जो कि एक विरोधाभास है और हमारी गलत मान्यता के कारण प्राप्त हुई है। यह विरोधाभास इसलिए है चूँकि हमने क्या किया, अपरिमेय संख्या को परिमेय संख्या के बराबर ला दिया, जो कि कभी हो नहीं सकता। इसलिए हम कह सकते हैं कि root three plus root four एक अपरिमेय संख्या है। इति सिद्धम। Thanks for watching this video. धन्यवाद।